हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ badam ka halwa. ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है badam ka halwa. तो देखिए कितना मज़ेदार बना है। जैसे कि आप जानते हैं कि बादाम हमारे हेल्थ के लिए कितना ज़रूरी है। हमें कम से कम दिन में चार से पाँच बादाम ज़रूर लेने चाहिए। ये हमारे स्किन के लिए, बालों के लिए और हमारे ब्रेन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम बनाते हैं badam ka halwa. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने लगभग आधा कप बादाम को रात भर भिगो दिया था और उसके छिलके इस तरीके से निकाल लिए हैं। उसके अलावा हमें चाहिएगा दो कप दूध, जितना बादाम है उसका डबल दूध, सूजी, चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो और हाफ कप बादाम घी, जितना बादाम है उसका हाफ हम घी लेंगे। उसके अलावा हमें चाहिए केसर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो बादाम है उसे एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसमें हम एक साथ में दूध ऐड नहीं करेंगे, इसमें हम थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करेंगे और इसे पीसेंगे। तो यहाँ पे मैं लगभग फोर टीस्पून दूध ऐड कर रही हूँ। ये दूध डाल के हम इसे एक बार मिक्सी में चला लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देखिए ये अभी पूरा बारीक नहीं हुआ है, तो मैं इसमें और दूध ऐड कर रही हूँ, लगभग सिक्स टीस्पून। सिक्स टीस्पून डालने के बाद फिर से हम इसे एक बार मिक्सी में चला लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा स्मूथ पेस्ट तैयार नहीं करना है, हमें इतना स्मूथ रखना है ताकि ये सूजी के दाने जितना बारीक हो उतना ही दरदरा हमें इसे पीसना है। तो आप देख पाएंगे ये बहुत ज़्यादा स्मूथ पेस्ट मैंने तैयार नहीं किया है, इसमें हल्के हल्के दाने हैं, एकदम सूजी के दाने दिख रहे हैं। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टू टेबलस्पून घी। अब ये घी को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे टू टेबलस्पून सूजी। जितना घी लिया है उसके बराबर ही मैंने यहाँ पे सूजी ली है। अब हम इसे कंटिन्यूसली इस तरीके से चलाते रहेंगे। हमें बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, हमें इसका हल्का सा कलर चेंज करना है। जब ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे बादाम। तो देखिए इस तरीके से हम एकदम लो फ्लेम पे इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे, गैस की फ्लेम फुल नहीं करना है। तो आप देख पाएंगे ये इस तरीके से हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसी स्टेज पे इसमें ऐड कर देंगे बादाम। ये जो बादाम हमने पीस के रखा था इसे हम इसमें डाल देते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने बादाम को डाल दिया है और गैस की फ्लेम को एकदम लो रखा है। अब हम इसे इस तरीके से कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। अगर आप इसे स्टार्टिंग में बीच में छोड़ोगे तो ये थोड़ा चिपकने का डर रहेगा। एक बार स्टार्टिंग में हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है। तो ये देखिए, जिस तरीके से हम दाल का हलवा बनाते हैं और वो चिपकता है, वैसे ही एक बार badam ka halwa लौकी कढ़ाई में चिपकता है। इसलिए एक बार हमें कंटिन्यूसली इसे कंटिन्यूसली इस तरीके से चलाते जाना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता, हम इसे चलाते जाएंगे। अब हम इसमें फिर से वन टेबलस्पून घी ऐड कर देते हैं। घी डाल के हम इसे फिर से इस तरीके से चलाते रहेंगे। तो अभी आप देख पाएंगे ये पहले से थोड़ा कम चिपक रहा है तलवे पे। तो अब हम देख पाएंगे इसका जो कलर है वो भी चेंज होने लग गया है। अभी हमें इसे और लगभग पाँच सात मिनट चलाना है। यहाँ पे मैंने लगभग पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से इसे लो फ्लेम पे पका लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये किस तरीके से हल्का हल्का नीचे चिपक रहा है और हमें इस तरीके से इसे नीचे के जो पोर्शन है इस तरीके से हटाते जाना है। आप इसका कलर देख पाएंगे, हमें हल्का सा रेडिश कलर चाहिए। जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं होता तब तक हम इसे इस तरीके से कुक करते जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे हाफ कप दूध। लगभग इतने बादाम में हमें जितना बादाम है उसका डबल दूध लग जाता है, क्योंकि हमने इसमें सूजी भी ऐड की है। यहाँ पे मैंने पिंच ऑफ सेफरन ऐड कर दिया है। सूजी है थोड़ी फूलेगी, इसलिए हमें दूध की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा चाहिए। अगर आप खाली बादाम बना badam ka halwa बना रहे हो तो उसमें आपको दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम लगती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सूजी थोड़ी सी फूल चुकी है बादाम के साथ। अब हम इसमें फिर से एक कप, हाफ कप जितना दूध और ऐड कर देते हैं। अब दूध डाल के फिर से हम इसे कंटिन्यूसली इस तरीके से चलाते जाएंगे। जब दूध थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देते हैं चीनी। चीनी डाल के अब हम इसे फिर से इस तरीके से कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। मुझे थोड़ा सेफरन कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और इसमें पिंच ऑफ सेफरन ऐड किया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फिर से मैं वन टेबल स्पून जितना घी ऐड कर रही हूँ। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है। अगर आप इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके घी ऐड करके badam ka halwa बनाएंगे तो आपका जो badam ka halwa है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा।
तो देखिए इस तरीके से मैं इसमें थोड़ा थोड़ा बीच बीच में घी ऐड कर रही हूँ और इसे कंटिन्यूसली चला रही हूँ। हमें तब तक चलाना है जब तक ये पैन को पूरा अच्छे से छोड़ नहीं देता और साइड से थोड़ा थोड़ा घी रिलीज़ नहीं हो जाता, तब तक हम इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरीके से पैन को छोड़ना चालू हो गया है और आप देख पाएंगे कि इसने साइड से इस तरीके से थोड़ा थोड़ा घी छोड़ना चालू कर दिया है। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारा badam ka halwa है बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे दूसरे डिश में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दूसरे डिश में ट्रांसफ़र कर दिया है और ऊपर से दो चार बादाम के कतरन डाल दिए हैं। वैसे तो इसमें बादाम की कतरन की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की ये बादाम की हलवे की रेसिपी, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा।